नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल RK News Update पर आपका स्वागत है। दोस्तों, पेश आपके सामने भाई नौकरियों से जुड़ी बड़ी अपडेट के साथ। हरियाणा सरकार का Group C पदों के लिए खिलाड़ियों के आरक्षण देने के पत्र में जोल भाई। प्रदेश सरकार Group C पदों के लिए आरक्षण समाप्त कर दिया था और बाद में इसे लागू किया गया। तो अब समस्या क्या खड़ी हुई है इसके बारे में बात करेंगे। चैनल पर नहीं तो वह चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नौकरियों से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट आपको मिलती रहे। तो पहले तो बता देते हैं खेल कोटे में जो पदों पर खिलाड़ी हैं उनको ओएसपी में कैसे रखा गया है और ईएसपी आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट्स पर्सन और एलिजिबल स्पोर्ट्स पर्सन में कैसे रखा गया है। ओएसपी की बात करें तो 26 मई 2021 की अधिसूचना के अनुसार अगर ग्रेडेशन है तो आप जाएंगे ओएसपी में। अगर 25 मई 2018 के अनुसार आपका ग्रेडेशन बढ़ता है तो आप जाएंगे ईएसपी में। उसके बाद बात करें भाई जोल क्या है, तो बयालीस हज़ार पदों पर Group C की भर्ती होनी है, आप सभी को पता है। तो 1260 पद बनते हैं ईएसपी के तीन परसेंट कोटा देने पर, ठीक है, तीन परसेंट कोटा देने पर 1260 पद बनते हैं। लेकिन जो लेटर जारी किया गया है उसमें स्पष्ट बोला गया है कि केवल तीन विभागों में खेल कोटे के पद ज़्यादा होने से भ्रमित हैं लोग, मतलब कि तीन विभागों में ही भरे जाएंगे। तीन विभाग कौन से कौन से थे उसके बारे में भी बताया गया था। और जैसे गृह विभाग है, एक तो एजुकेशन डिपार्टमेंट है और स्पोर्ट्स एंड यूथ डिपार्टमेंट, ठीक है। तो इन तीन विभागों में भरने की बात चली थी। पहले 550 पद सर्जित करने की बात की गई थी, लेकिन अपोजिट सरकार है, जो अपोजिशन पार्टी है, उसने काफ़ी मुद्दा उठाया और तीन जो है तीन परसेंट आरक्षण दोबारा से दिया गया। तो अब सबसे बड़ी समस्या ये आ रही है कि 1260 पद खिलाड़ियों के बनते हैं, बयालीस हज़ार पदों की भर्ती सभी विभागों में होनी है। लेकिन अगर 1260 पद जो है अगर इन तीन विभागों में भरे जाएंगे तो इन डिपार्टमेंटों में बाकी कैंडिडेटों की जो है पोस्टें कम हो जाएंगी, जिनके पास स्पोर्ट्स ग्रेडेशन सर्टिफिकेट नहीं है उनकी पोस्टें कम हो जाएंगी। तो ये कारण है जो तीन विभागों में भरने का जो मुद्दा है, इसके कारण ही ये सारा झोल पैदा हुआ है, क्योंकि तीन डिपार्टमेंटों में अगर भरोगे तो बाकी जिनके पास ग्रेडेशन सर्टिफिकेट नहीं है वो कहाँ जाएंगे उन तीन डिपार्टमेंटों में। तो ये जानकारी रहेगी, शेयर जरूर कर दें, चैनल को कर लें सब्सक्राइब। इसी के साथ थैंक यू दोस्तों।